तो दोस्तों मेरा नाम है राहुल, स्वागत है आपका Technical Work YouTube channel पर। दोस्तों अगर आपके Cooler की Motor स्लो चल रही है या फिर इसकी पंखड़ी भी घुमाते हैं तब Motor चलती है, तो इस टाइप की जो प्रॉब्लम आती है, Capacitor वीक हो जाता है, इसकी वजह से ये प्रॉब्लम आती है। तो Capacitor कैसे Change करना है इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो हमें क्या करना है, यहाँ पर जो आपको इस टाइप की Motor दिखाई दे रही है, इसके अंदर क्या होता है, जो बैक कवर होता है उसके अंदर Capacitor लगा होता है Motor के पीछे। तो आपको क्या करना है, इसके बैक कवर को खोल लेना, जितने भी स्क्रू लगे हुए हैं उसको खोल लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए जितने भी स्क्रू लगे हैं हमें खोल लेना। उसके बाद हम इसके कनेक्शन को देखेंगे। तो यहाँ पर देखिए जितने स्क्रू लगे थे मैंने खोल लिए और आपको यहाँ पर Capacitor दिखाई दे रहा है और बाकी यहाँ पर कनेक्शन है। तो मैं इसको भी पास ला के दिखाता हूँ कि यहाँ पर जो आपको वायर दिखाई दे रही है, वाइंडिंग के 3 वायर अंदर से आए Motor के अंदर से, जिसमें आपको 2 ब्लैक वायर दिखाई दे रहा है और एक रेड वायर दिखाई दे रहा है। इसमें देखिए यहाँ पर आपको वाइंडिंग के वायर दिखाई दे रही है और इसमें जो Capacitor की वायर है वो यहाँ पर 2 वायर के साथ कनेक्ट होती है। देखिए यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है एक ब्लैक वाली वायर के साथ कनेक्ट है, एक रेड वाली वायर के साथ कनेक्ट है। आपको चेक कर लेना। इसके बाद आपको Capacitor की Rating चेक कर लेनी है, कितने माइक्रोफैराड का Capacitor लगा हुआ और उसी Rating का आपको Capacitor ला के Change कर देना। तो इस टाइप की जो बड़ी Motor होती है इसमें 6 माइक्रोफैराड का Capacitor लगा होता है। तो हमें क्या करना है, इसे Change कर देना है। और इसी साथ में जो Motor की किट होती है, इस टाइप की जो किट होती है उसमें क्या होता है, जो कनेक्शन की वायर होती है अलग होती है और Capacitor की वायर इस टाइप से अलग होती है। तो इसमें जो Capacitor लगा होता है, छोटी जो किट होती है इसमें 4 माइक्रोफैराड का Capacitor लगा होता है, जैसे कि आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। और इसका कनेक्शन भी बहुत आसान होता है, इसके लिए 2 अलग से वायर होती है। इन दोनों वायर में Capacitor की 2 वायर को कनेक्ट करना होता है, जैसे कि आपको दिखाई दे रहा है। जो Capacitor की 2 वायर है, आप इन दोनों वायर में से किसी भी वायर को किसी भी वायर से कनेक्ट कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर आपके Cooler में इस टाइप की किट लगी है तो आपको इस टाइप से इसका कनेक्शन कर देना है। अगर मान लेते हैं इस टाइप की Motor लगी है तो जैसे मैंने आपको बताया इसके पीछे वाले कवर को खोल देना है। और इस टाइप की जो बड़ी Motor होती है इसमें 6 माइक्रोफैराड का Capacitor लगा होता है। देखिए यहाँ पर मैंने दूसरा Capacitor ले लिया और हमें इसमें Change करना तो जो पुराना Capacitor है इसको निकाल देंगे। किसी किसी Motor में इस टाइप की वायर स्लीव लगी होती है, किसी में क्या होता है टेप भी लगा होता है, किसी में कनेक्टर भी होता है, इसमें Capacitor की वायर कनेक्ट होती है। जब भी आप Capacitor निकालते हैं तो आपको एक बार फोटो खींच लेना है ताकि बाद में कनेक्शन करने में प्रॉब्लम ना आए। तो यहाँ पर देखिए Capacitor की जो 2 वायर थी, एक ब्लैक वायर और एक रेड वाली वायर के साथ कनेक्ट था, इसे मैंने यहाँ से निकाल दिया। इसके बाद हमें क्या करना है, इसकी जगह हमें दूसरा Capacitor लगा देना। तो यहाँ पर जो Capacitor है 6 माइक्रोफैराड का है, जैसे मैंने बताया, इसके जगह हमें दूसरा Capacitor लगाना है। तो यहाँ पर आप इसे मार्केट से परचेज़ करके दूसरा Capacitor लगा सकते हैं। तो यहाँ पर जो मेरे पास दूसरा Capacitor था उसको हम यहाँ पर Change कर देते हैं। तो जैसे कि हमने यहाँ पर 2 वायर से इसमें देखा, 2 वायर से कनेक्ट हो रखा था, जैसे एक ब्लैक वायर से और एक रेड वाली वायर से, तो हम दोनों वायर से इसे कनेक्ट कर देंगे। तो यहाँ पर पहली ब्लैक वाली वायर से हम इस Capacitor की किसी भी एक वायर को कनेक्ट कर देना, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो यहाँ पर देखिए एक वायर से मैंने इस ब्लैक वाली वायर को कनेक्ट कर दिया Capacitor की यहाँ पर। इसके बाद हमें इस Capacitor की दूसरी वायर को रेड वाली वायर से कनेक्ट करना है, जैसे कि पहले कनेक्ट हो रखा था। तो यहाँ पर देखिए दूसरी वायर को भी कनेक्ट कर दिया। यहाँ पर इस वायर स्लिप में इस टाइप से लगा देते हैं ताकि यहाँ पर इसकी बॉडी से टच ना हो। और आप चाहें तो इस पर टेप भी लगा सकते हैं। किसी किसी Motor में क्या होता है टेप से जॉइंट होता है और किसी में कनेक्टर भी लगा होता है। कनेक्टर है तो कनेक्टर से भी आप जॉइंट कर सकते हैं इसे। तो यहाँ पर देखिए थोड़ा सा और टेप लगा है ताकि यहाँ पर ये वायर स्लीव स्लिप ना हो। और देखिए यहाँ पर मैंने इसे कनेक्ट कर दिया पूरी तरह। यहाँ पर हमें क्या करना है, जैसे कि यहाँ पर Capacitor जहाँ लगा था इसको वापस वहीं लगा देते हैं। तो इस टाइप से आप भी आसानी से Capacitor को चेंज कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम Capacitor को लगा देते हैं। इसके बाद इसके बैक कवर को लगा के हम पैक कर देंगे। तो यहाँ पर देखिए Capacitor को फिक्स कर दिया इसमें और इसके जितने भी स्क्रू हमने निकाले थे इसको वापस लगा देना। तो इस टाइप से जितने भी स्क्रू थे यहाँ पर मैं इसे लगा देता हूँ। इसके बाद हम इसे चला के चेक करेंगे। तो यहाँ पर देखिए दूसरे स्क्रू को भी लगा दिया, इस टाइप से लगा देना। इसके बाद हमें चला के चेक करना। देखिए हम चलाते हैं, यहाँ पर स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर मैं स्टार्ट करता हूँ इसको। देखिए यहाँ पर मैंने स्टार्ट कर दिया। तो यहाँ पर जो हमारी मोटर चलने लगेगी और जो उसकी स्पीड पहले कम आ रही थी वो बढ़ जाएगी इस टाइप से। तो दोस्तों इस टाइप से आप भी अपने Cooler की Motor में Capacitor को चेंज कर सकते हैं। अगर आपको फिर भी चेंज करने में प्रॉब्लम आ रही है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर देना। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। इस बेल आइकन को प्रेस कर देना जिससे नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।